उत्तर प्रदेश के प्रियाग राज से एक बड़ी खवर आ रही है प्रेमी ने प्रेमिका को मार का स्ट्रेफ्टिक टेंक में छिपा दी लाश ऐसे खुला हत्या का राज देश में इंदनों लीव-इन पार्टनर के द्वारा महिलाओं की हत्या के मामले लगातार बढ़ रहे है कहीं शर्याम लड़की को चाकों से मारा जा रहा है तो कहीं हत्या करके उसके शव को फ्रीज में रखा जा रहा है या कुत्ते को खिला दिया जा रहा है इस बीच यूपी के प्रियागराज से एक दिल देहलादाने वाली घटना सामने आई है जहां एक प्रेमी ने अपनी प्रेमिका को मार कर सेप्टिक टेंक में दफन कर दिया हलांकि आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है आईए जानते हैं कि पूरा मामला क्या है दरसल पूरा मामला यमुना पार इलाके में गर्चना के महुआ का है जहां 24 मई को प्रेमी आशिश कुमार गौतम ने अपनी 35 साल की प्रेमिका की हत्या करा कर उसकी लाश को मकान के सेप्टिक टेंक में चिपा दी थी लेकिन पुलिस ने घटना का खुला सा शुक्रबार को किया चानवीन के बाद पुलिस ने सेप्टिक टेंक तोड़ कर महिला की लाश को बाहर निकाला सक्के तौर पर मतब कई सबूत मिले थे तो इन्हें के आधार पर पुरा इसने नाम दे डाल दिया नाम दिया उस दिन से दरोगा साहब एक थे उन्हों ने उसको विस्वास लाया कि हम यह सब तुम्हारे बहन को चाह जिन्दा लाए चाह मुर्दा ला के जरूर देंगे इ बहन करती थी पूरा परिवार जा थएंगे फररवरी में काहें तो दो महींने बाद कह रहे हैं तो चौबिस तारीक को जब यह घर से निकली तो क्या बताई कि मैं आसीस से मिलने जा रहा हूं या आसीस ने पहुन के आए हम नहीं थे हमारे बहां से बता के गई तो जानकारी तो हुई होगी है तो उसके बाद यह 26 तारीक को मा को बुलाया फिर उनसे पहरीर लिगी क्या मा कि अगले दिन के पास फोन किया गया कहन कुछ को और कहन की होई तीरे-धीर हुए मामला चीक है फिर मेरा उन्तिस तारीक को आया थैंके भाई को उन्तिस तारीक मेरा भाई है तब जाकि यह मामला आगे बढ़ा है तो आज सेप्टी टेंक में लास पाई है तो जानकारी मिल हालांकि पुलिस ने आरोपी आशिश और चार अन्य को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने बताए कि महला और उसका प्रेमी आशिश करीब 8 साल से लिविन में रहते थी पिता की मौत के बाद आशिश गौतम पुत्र मदन गौतम का उसके घर आना जाना शुरू हुआ और दो करीब आ गये महला ने अपनी तीन चोटी बेहनों की शादी करा दी दो चोटे भाईयों को पढ़ाया लिखाया लेकिन खुद अपनी शादी अभी तक नहीं की महला घर चलाने के लिए सिलाई और ब्यूटी पारलर का भी काम करती थी महला अपने प्रेमी आशिश गौतम प ऐसा ही जासा दे रहा था इस दोरान आशिश की शादी 12 बंकी में तैय हो गई इसके बाद महला ने आशिश की शादी का विरोध किया जिसके बाद प्रेमी आशिश ने महला को चार लोगों के साथ मिलकर मौत की घाट उतार दिया और उसके शब को सैप्टिक टेंक में दफ इनके द्वारा एक सोचना तीस्तारी को पुशित बाएगे इनकी बच्ची वह गायब है और मिल नहीं रही है इस संदर में इनके द्वारा फिर पुना एक तहरीर भी दी गई कि ऐसा प्रतित होता है कि वह आशिश बहतम नाम का राशिश की बच्ची हो जानता था उसके द इस संदर में सीडियार और तमाम अन्य साक्षियों के विश्केशन किया जानतारी प्राफ दूए कि आशिश बौतम द्वारा ही कोई ना कोई गटना कारिक की गई है और उससे पूस्ताच की गई है तो उसके द्वारा अपने मानाधिन मकान से यह अपरिता की बाडी जो है इस दौरान आरोपी ने अपना गुनाह कबूल किया पुलिस को आरोपी ने बताय कि चार लोगों को डेले लाग रुपे ठेका देकर उसने अपनी प्रेमिका की हत्या कराई है इस चैनल को देखने के लिए आप इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें